नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देख लेंगे यूएस इलेक्शन 2020 जीके। हाल ही में यूएस इलेक्शन संपन्न हुए हैं, तो दोस्तों उसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं, एमसीक्यू और कुछ वन लाइनर लाए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक देखना, इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें। अगर आपने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया, वो भी Easy Naukri के नाम से है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, डायरेक्ट क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहां आपको महत्वपूर्ण पीडीएफ मिलेगी, इस वीडियो की पीडीएफ मिलेगी, अन्य भी जितनी अपलोडेड पीडीएफ होती हैं या वीडियोज़ होती हैं उनकी पीडीएफ फाइल भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम। तो दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव हाल ही में संपन्न हुए, तो उससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति कौन बन गए हैं दोस्तों, आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है जो बाइडेन। ठीक है, याद रखेगा, ये अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे, याद रखेगा। और इनका जो शपथ ग्रहण समारोह है वो जनवरी 2021 में संपन्न होगा, यानी कि 2021 में शपथ लेंगे अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के तौर पे। इनका नाम है जो बाइडेन। ठीक है, इससे ये कौन सी पार्टी से जीते हैं और कितनी सीटें इन्हें मिली है, ये आगे मैं एमसीक्यू में बताऊंगा। ठीक है, जो बाइडेन अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका की अगली उपराष्ट्रपति कौन बनी है? तो दोस्तों अमेरिका की अगली उपराष्ट्रपति बनी है, आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है, भारतीय मूल की हैं ये कमला हैरिस। और इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमेरिका के इतिहास में ये पहली महिला है जो कि उपराष्ट्रपति के पद को सुशोभित करेंगी, तो इनका नाम है कमला हैरिस, याद रखिएगा। ये अमेरिका की पहली महिला वाइस प्रेसिडेंट होंगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा, वैसे मैं इसी वीडियो में आगे बता दूंगा, अभी करंटली अमेरिका के उपराष्ट्रपति कौन है। ठीक है, तो जल्दी से इसी क्वेश्चन में कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, जो बाइडेन किस पार्टी से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, छियालीस में वो राष्ट्रपति बने तो आपको इनकी जो पार्टी है वो भी याद रखनी पड़ेगी। तो जो बाइडेन की जो पार्टी है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से है, याद रखेगा। जो बाइडेन जो है डेमोक्रेटिक पार्टी से है, रिपब्लिकन पार्टी से डोनाल्ड ट्रंप आते हैं। और ये जो जो बाइडेन जो कि छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं, ये डेमोक्रेटिक पार्टी से जीते हैं, याद रखिएगा। और जो बाइडेन एक अमेरिकी राजनेता हैं जो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में 2009 से 17 के बीच ही उपराष्ट्रपति के रूप में ही इन्होंने काम किया था, याद रखिएगा। तो किस पार्टी से आते हैं? डेमोक्रेटिक पार्टी से आते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, इस राष्ट्रपति चुनाव में जो बाइडेन को कुल कितनी सीटें मिली? तो दोस्तों जो बाइडेन के जो खाते में जो सीटें आई वो आई कुल 290। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पोल थे फाइनल रिजल्ट थे तो जो बाइडेन को मिली थी 290 और वहीं डोनाल्ड ट्रंप को मिली थी 214 और यहाँ जीतने के लिए जो चाहिए था वो 270 वोट चाहिए थे, लेकिन 20 और ज़्यादा मिली जो बाइडेन को, ठीक है। तो कित, कुल कितनी सीटें मिली? 290 मिली और छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे अगले। और जो बाइडेन जो कि यूएसए के उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं, अब अगले राष्ट्रपति होंगे, यानी कि छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे जो बाइड, जो बाइडेन, जो कि जनवरी 2021 में ये शपथ लेंगे अपने पद की, याद रखिएगा, ठीक है। जो कि एक अमेरिकी राजनेता हैं और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में ये 2009 से 17 के बीच उपराष्ट्रपति के रूप में भी इन्होंने काम किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, डोनाल्ड ट्रंप को कितनी सीटें मिली थी? तो डोनाल्ड ट्रंप को आप देख सकते हैं, डोनाल्ड ट्रंप 214 पर ही इनकी गाड़ी सिमट गई और जो बाइडेन ने 290 पाए थे, जिसमें जीतने के लिए 270 वोट चाहिए। तो जो डोनाल्ड ट्रंप जो कि रिपब्लिकन पार्टी से संबंधित हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, इनकी पार्टी रिपब्लिकन है डोनाल्ड ट्रंप की, और इन्हें इस चुनाव में 214 सीट मिली थी, याद रखिएगा। और जो राष्ट्रपति अगले होंगे वो जो बाइडेन होंगे, जिन्हें 290 सीट मिली थी, और इस इलेक्शन को जीतने के लिए कम से कम 270 वोट चाहिए थे राष्ट्रपति चुनाव को। तो बाइडेन को 290 मिले, डोनाल्ड ट्रंप को 214 पर ही इनकी गाड़ी सिमट गई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, कमला हैरिस किस पार्टी से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कमला हैरिस जो है वो डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित है, याद रखिएगा। कमला हैरिस जो कि पहली महिला उपराष्ट्रपति हुई उन्हें बनी है यूएसए की, और ये डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन यहाँ भी बनता है, कमला हैरिस किससे लड़ रही थी राष्ट्रपति चुनाव, उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए? तो इनका विपक्षी जो व्यक्ति था वो कौन था? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आगे एमसीक्यू में बताऊंगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप किस पार्टी से संबंधित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बता चुका हूं मैं ऊपर। तो डोनाल्ड ट्रंप जो संबंधित हैं वो रिपब्लिकन पार्टी से संबंधित हैं और करंटली अभी ये अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। और जो बाइडेन जो कि छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं वो अपना पद 2021 जनवरी में लेंगे, ग्रहण करेंगे डोनाल्ड ट्रंप से, याद रखिएगा। और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो रिपब्लिकन पार्टी से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों डेमोक्रेटिक पार्टी के पार्टी जीती है इसमें जो बाइडेन जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं, कमला हैरिस भी डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। तो यहाँ इंपॉर्टेंट ये होगा कि डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष कौन है। जैसे भारत में बीजेपी हो गई, कांग्रेस हो गई, ऐसे अन्य अन्य राष्ट्रीय पार्टी हो गई, ऐसे ही वहाँ डेमोक्रेटिक पार्टी है तो उसके अध्यक्ष कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इनका नाम है टॉम प्रेज। आप फोटो देख सकते हैं, इनका नाम है टॉम प्रेज और ये डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। और जो बाइडेन जो कि छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं, 2021 में शपथ लेंगे। और बराक ओबामा जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से ही थे और ये रहे थे अमेरिका के राष्ट्रपति। और कमला हैरिस जो कि अब नई उपराष्ट्रपति बनेंगी, माइक पेंस को हरा के बनी है कमला हैरिस। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कमला हैरिस ने उपराष्ट्रपति के पद पर किसे हराया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। तो जैसे जो बाइडेन ने डोनाल्ड ट्रंप को हराया और उपराष्ट्रपति की बात करूँ तो कमला हैरिस ने माइक पेंस को हराया। याद रखिएगा माइक पेंस जो कि वर्तमान में अमेरिका के उपराष्ट्रपति हैं और कमला हैरिस ने पहली उपराष्ट्रपति बन गई हैं, पहली महिला उपराष्ट्रपति बन गई हैं उपराष्ट्रपति के पद को सुशोभित करने के लिए। तो दोस्तों माइक पेंस को हराया, इनका विपक्षी जो व्यक्ति थे वो माइक पेंस थे और कमला हैरिस ने इन्हें उपराष्ट्रपति के चुनाव में हराया, याद रखिएगा माइक पेंस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जीके देख लेते हैं यूएसए की। तो who name the White House, White House का नाम किसने रखा? तो दोस्तों व्हाइट हाउस बेसिकली उसे कहते हैं जहाँ राष्ट्रपति का घर होता है, यानी कि जहाँ राष्ट्रपति रहता है, ऑफिस वर्क करता है, उसे उसे जैसे यहाँ राष्ट्रपति भवन कहते हैं, ऐसे ही अमेरिका में व्हाइट हाउस कहते हैं। तो व्हाइट हाउस का नामकरण किया थियोडोर रूजवेल्ट, याद रखिएगा ये छब्बीसवें प्रेसिडेंट थे अमेरिका के थियोडोर रूजवेल्ट, ठीक है। और ये 1901 में उन्होंने व्हाइट हाउस नाम दिया था, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, who is the forty six president of America? तो दोस्तों बता चुका हूं मैं, अभी जो बाइडेन बने जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं, फोटो देख सकते हैं आप। और ये छियालीस में प्रेसिडेंट होंगे, जनवरी 2021 में ही शपथ लेंगे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, how many president have been held in America so far, यानी कि अब जो बाइडेन ने ये चुनाव जीत लिया है तो अब तक टोटल कितने राष्ट्रपति रहे थे? तो दोस्तों 45 रहे थे, याद रखिएगा, ठीक है। 46 में कौन बने अभी? जो बाइडेन बने, जो कि जनवरी 2021 में ये शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेंगे और शपथ लेंगे अपने राष्ट्रपति की, ठीक है। अब तक 45 बन गए हैं अमेरिका के राष्ट्रपति, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, from which party has Donald Trump elected? तो दोस्तों मैं बता चुका हूँ डोनाल्ड ट्रंप ने राष्ट्रपति चुनाव जीता था किस पार्टी से, तो ये जीते थे रिपब्लिकन पार्टी से, याद रखिएगा रिपब्लिकन पार्टी से संबंधित है डोनाल्ड ट्रंप। और जो कि डोनाल्ड ट्रंप है ये ध्यान रखिएगा अभी जो है वो 45 में करंट प्रेसिडेंट है यूनाइटेड स्टेट के। अब 46 में कौन बन गए? जो बाइडेन बन गए, जो जो, जो कि 2021 में शपथ ग्रहण समारोह में शपथ लेंगे राष्ट्रपति की, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, how many times a person can become president according to US constitution, यानी कि यूएसए का जो संविधान है उसके मुताबिक कितने ऐसे पर्सन हैं या कितने बार प्रेसिडेंट बन सकता है यू, कोई व्यक्ति यूएस कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। तो दोस्तों ये कह रहा है two times for eight year, मतलब दो बार बन सकता है आठ साल के लिए। और ये लिखा गया है बयालीस में अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, और बयालीस में अमेरिकन संविधान संशोधन में लिखा गया है कि दो टाइम बनेगा फॉर आठ साल पीरियड के लिए, याद रखिएगा आठ साल के लिए बनेगा दो टाइम के लिए। तो ये दिया है फ्रेंड्स बयालीस में संविधान संशोधन अमेरिका में, ठीक है। तो कितनी बार कोई भी व्यक्ति कितनी बार प्रेसिडेंट बन सकता है? दो बार बन सकता है, कितने साल के लिए? आठ साल के लिए, याद रखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो Easy Naukri चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, when did the US president election begin, यानी कि जो वहाँ के राष्ट्रपति चुनाव है यूएसए के वो कब चालू हुए थे? तो पहला जो इलेक्शन हुआ था वो 1788 में चालू हुआ था, याद रखिएगा। इलेक्शन कहाँ से चालू हो गए? यूएस प्रेसिडेंटियल इलेक्शन तो 1788 से ये चालू हो गए, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है how many states are there in America now, very very important. तो दोस्तों अमेरिका में कितने राज्य हैं, कुल कितने राज्य हैं? तो अभी अमेरिका में जो राज्य है वो 50 राज्य हैं। The last two state are Alaska and Hawaii, यानी कि उनचास सौ पचास में जो राज्य बने थे वो एक तो अलास्का था और एक हवाई था, याद रखेगा। और यहाँ एक और कहावत है कि जो प्यूर्टो रिको है वो इक्यावन state of America in the future, यानी कि प्यूर्टो रिको जो एक राज्य है अमेरिका का उसे इक्यावनवा स्टेट अमेरिका द्वारा बनाया जाएगा। ये अभी कह रहे हैं वहाँ के लोग, लेकिन अभी इक्यावनवा राज्य बनाया नहीं गया है। प्यूर्टो रिको हो सकता है अगला इक्यावन राज्य। करंटली जो राज्य हैं अमेरिका में वो पचास राज्य हैं, याद रखेगा। और उनचास सौ पचास में जो राज्य बने थे वो एक अलास्का जोड़ा गया था और एक हवाई जोड़ा गया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है as per population which state is on number one, यानी कि अगर मैं जनसंख्या की बात करूं तो अमेरिका का कौन सा राज्य है जो नंबर वन है? तो कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या पॉपुलेशन रहती है, निवा, निवास करती है वहाँ यूएसए में, कहाँ पर? कैलिफोर्निया में, याद रखिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, which is the smallest state in America. तो दोस्तों अमेरिका का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो वो है व्योमिंग, याद रखिएगा। स्मॉलेस्ट स्टेट है ये अमेरिका का और ये है, इसका नाम है व्योमिंग राज्य, ठीक है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, how many seat in the election of America. तो दोस्तों अमेरिका का राष्ट्रपति चुनाव हुआ था, इसमें कुल कितनी सीटें थी? तो दोस्तों इसमें जो सीटें थी वो 538 सीटें थी। कितनी? 538 सीटें थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों मुझे आप कमेंट में बताइएगा इसमें जो बाइडेन ने कुल कितनी सीटें जीती, डोनाल्ड ट्रंप ने कुल कितनी सीटें जीती और जीतने के लिए कुल कितनी सीटों की ज़रूरत होती है इसमें। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं ऊपर आपको बता चुका हूँ सारा, और ये मैं आपके केवल लर्निंग के लिए पूछ रहा हूँ दोस्तों, और अगर आपको याद है तो मुझे बताइएगा जो बाइडेन ने कुल कितनी सीट जीती, डोनाल्ड ट्रंप ने कुल कितनी सीट जीती और टोटल जीतने के लिए कितनी सीटों की ज़रूरत होती है अमेरिका के चुनाव में, याद रखिएगा। ये आपके रिवीजन बतौर मैं पूछ रहा हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, काफ़ी ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके लेके आया था, साथ के साथ इसमें करंट अफेयर के भी क्वेश्चन थे, कौन राष्ट्रपति चुना, कौन उपराष्ट्रपति चुना गया, किसे हराया, डेमोक्रेटिक पार्टी के अध्यक्ष कौन है, साथ के साथ कुछ हिस्ट्री के भी क्वेश्चन लेके आया था जो कि अमेरिका के इलेक्शन से ही संबंधित है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का फ़ायदा ले उठा सकें। अगली वीडियो में मिलता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।